हेलो ही में उन्पवार आज हम देखने वाले हैं एक ऐसी कार जो 40 लाग के जिसका वजट होता है सबसे पहली पसंद फोर्चोनर के बाद यह होती है आज अगर सेग्मेंट में बात करते हैं तो इस सेग्मेंट में तीन गाड़िया हैं जो ज्यादा भिक रही है इसमें पहले फोर्चोनर दूसरे नमबर पर एंडेवर ऊतिया एंजी की ग्लोश्टर जो भी भी आई में हैं तो आज यह फोर्ट एंडेवर का हम देखने वाले हैं क्या क्या सारी फीचर मिलते हैं बहुत सारी इसको अपना चैनलिटी चाहिए वह जाता है पोज़ातायों की पेसलेट वर्जन आये था और अभी 2020 में जो ब्लेक एडिशन है वो भी निकाले गया था जिसमें पूरी कार ब्लेक अलोई वगरा ब्लेक थे और वो देखने में और जादा बड़ी लगते हैं फीचास में भी कुछ उसमें बढ़ोतर ही की गई थी लोग के रीख सकते हैं को पानलोग के अपना करते हैं यहां और आपको मिलते हैं आपका एखस्यों के जाती है यहां पर आपको जलते रहते हैं इंडिकेटर्स यहां पर मिलते हैं इसमें cook lambs और इसमें front parking sensors आ जाते हैं जो कि आप देखेंगे यहां पर आपको मिलेंगे और इस अपना वाइट है यचे silver मिलता है और यह Chrome में अपनी आति है Ford की बड़ी बाकि अगर इसके अलोइस वगर आगे बार में बात करें तो यह जो अभी लेटस्ट आ रहे हैं वही डलवाली है इसमें पहले अलगा आते थे यह अभी अपडेट हो चुके हैं यहां पर आपको मिल जाते हैं इंजिन की बैजिंग 3.2 और आपको बैजिंग मिल जाती है और यह जो चीज देखना पर यह बस लुक के लिए लगा रिखे हैं अगर बात करते हैं तो इसकुछ इसमें आते हैं फोड का यहां पर लोगों मिलता और प्योर ओफ रोडिंग कार आप कह सकते हैं अब आपको दोका नहीं देती है अगर प्रोफाइल की बात किजा है तो तो आपको मिलते हैं और टार की लेंग बहुत अलंबी है आप देखेंगे और इसकी लुक परसेली मेरे को ज्यादा फोड़ जो पसंद है अगर आप जो अभी अपडेट आ रहा है उसकी बात करते हैं अपर क्रोम दोर हेंडल मिलते हैं पीशेक तरफ चलते हैं तो ऐसी नजर आती है बाई फोड एंडेवर की रियर लुक यहां पर फोड का यहां पर लोगो आता है यह रवाइपर डिफोगर हाई स्टोप लेंब आपको नोर्मल एंटीन मिलता है और यह एंडेवर के बैजिंग आती है अभी दो साल हो गए कार को लेकिन देख लो आप कहीं भी स्टोप बलनाट को सब्सक्राइब तो इस पेस आपको इतने कुछ मिलता है यहां आपको बहुता है एंड फ़र गलो हटां देख़िते हैं। बागी चलते हैं इंटीरियर में क्या क्या फीचर्स ओपर करती है और यह कैसे बंद होगी इसी को अपने को दबाना होगा और यह अटमेटिकली बंद भी हो जाती है अभी चलते हैं कार के अंदर और यह देख लो फोर विल ड्राइव है यहां पर आपको उसकी बैजिंग भी बेजिए पर आपको कोई और ऑर कलर साफ को मिलता है गोल्ड गोल्ड अपको कुछ कलर है यहां पर सीट की बात करते हैं तो आप इलेक्ट्रोंकली इसको एड्जेस्ट कर सकते हैं इस तरीके से इसे पारक अश्यक्त का फीचर आता है मनलब कार अटमेटिकल अपनी पार्क हो जाती है तो ऐसे सारे फीचर्स पोड एंडेवर में आपको मिल जाते हैं यहां पर मिलते हैं इसमें ट्वीटर अभी भाई इसका जो केवी नहीं वह फोर्ट चुनर से ज्यादा लगजरी फील होता है यहां पर मिल जाती है तो वही जो मैं आपको शुरू में बताया कि जिस बंदे को फीचर्स भी चाहिए तो फोर्ट एंडेवर उनके लिए है बस यह कि अपना फोर्ट उनकर नाम जादा चला जाता है उसकी रिसेल वैल्यू जादा चली जाती है इसकी भी बढ़िया है नाम है लेकिन अगर हम जाए कि रूरल इंडिया की बात करते हैं तो वहां फोर्ट उनर ही जादा चलती है यहां कर सेड़िंग वी यौज बात करें तो एसा कुछ टेरिंग वी आपको मिलता है यह पर फोर्ड का लोग आएगा यह पर अपना स्टेरिंग के कंट्रोल है और यहा वह बिलकल उनका basic variance आते हैं लेकि इसमें आपको इतना उंचा बैठते हैं आप देखो कितना उंचा हम बैठते हैं प्लस अपने जो features मिलते हैं वह भाई बहुत गदर मिलते हैं और नाम तो इनका है यह पर volume up-down up कर सकते हैं यह पर इस command का सारा features आते हैं इसमें चा भी लगा के देखते हैं यहां पर अपने को यह मिल जाता है इसमें जैसे मचा भी लगाएंगे तो यह इस तरीके सरे देखो इसके माइडिया आती बैए यह पर 200 तक इसमें मार्किंग है और यह देखो यह पूरा डिजी टाल है यह के वर अनलोग आता है इसमें यहां पार्किंग रिवर्स नूटल का आपको अलग अलग सिंबल मिल जाता है अब कही सकते हैं यह इसके हैं कंट्रोल करते हैं अब करण घराम तो आपने हैं знач वीपसकाली जैसे अगर हम बात करते हैं तो इसमें हेलोजन बाल्ब सी आते हैं 2017 में यहां भी फोग लेंप ओन आफ करने के हैं आपको सारी बटस मिल जाते हैं तो कावी सारे क्वीचर्स के साथ यहां आती है और जो बिल्ड क्वालिटी के अगर बात करें तो दोर इसका काफी ज्यादा ह यह भाई बहुत जादा है इसका फील होता है अगर हम इसके बात करें तो करीबन आठ इंच के लगबग है जिसमें आपको ऐसा कुछ इंटरफेस मिल जाता है जहां पर ओडियो मिल जाएगा आपको यहां पर पूरा अपना FM आपको मिल जाएगा यहां पर फोन आपको मिल तो करेंगे हैं के शाधे सकते हैं को में ऐनकर मिल जाता है यहां को अपना भाई इस फिनिश की तो यह आपको ब्राउन में मिलेगा यह आपको मिलता है कुछ और फिनिश में और इसके अगर बात करेंगे तो यह आपको गलब बॉक्स कुछ इतना बड़ा मिल जाता है अब यह बात कर लेते हैं इस साइट डॉर की तो यह डॉर भी आपको देखो काफी प्रीमियम फील होता है यहां पर अलग मेट्रिल आपको मिलता है बाकि अगर गलब बोक्स के में बात करें तो हैं पर लाइट भी आपको मिल जाती है और इतना कुछ टोरेज में आपको मिल इसकी बैजिंग आपको यहां पर भी मिलेगी आपको स्पीकर मिल जाता है तो देखेंगे आप पूरा केविन इसका काफी लक्जरी फील होता है और इस सेवन सेटर का आ रहे है तो देखो बाले जैसे हम दोर बंद करते हैं तो कैसी तकड़िया वाद इसमें आती है वह उत इसे यहां पर बात करेंगे तो यहां पर आती है कर सकते हैं नोगी इंगे उनको बीग होती है यहां पर एक साथ भी जला सकते हैं इंडिवसली भी आप यहाँ से जला सकते हैं यहाँ पर अंद्स आपको मिलते यहां पे यहाँ नहीं है को इसे आपको मिलते हैं यहां से हैं को लेंगे ते भी जलने दग जाते हैं एक खास चीज बारे में यह है इसके जो मुझी सिस्टम है वह बहुत बढ़िया है मतलब आपको आपको आफ्टर मार्केट जाने के जरुत ही निया मतलब सोच नी की बढ़रत निया इतना सही बेस वगर आपको इसमें मिल जाता है अग आपने पास अपने पास बच जाता है पीछ जाने के लिए और जैसा कि अभी हम पूरा पीछ आ चुके हैं तो यहां से पहले लाइट को जला लेते हैं तो अभी आप देख सकते हैं स्पेस कुछ कैसा मिलता है फोड इंडिय वर में अभी सीट्स भी आप देखेंगे ना तो इतनी पीछे नहीं है लेकिन फिर भी अडल्स के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है पांच ग्यारा अगर किसी के हाइट हो तो वह तो बहुत बुई तरह बिज जाएगा और है अगर मैं आपको दिखा हूँ तो बिल्कुल मेरा सेरा जो टच हो रहा है इसमें यहां पर कफोल बिल्कुल ब्लेग आती है यहां पर मेरे खाल से माइक है और इस इवेंट्स आपको यहां पर मिल जाते है तो इतना कुछ है इसमें बूट स्पेस अपने को जो मिलता है बाकि इसका इसका इंटिरियर वह ऐसा लगता है और पैनेडमिक संरूफ है जो ठडरों में रहेंगे वह उनको फील हो गई नहीं है लेकिन उसके लिए ग्लास इतना वड़ा हो जाए उसका कोई सेंस बनता भी नहीं है तो चलते हैं बागी साइड और देखते हैं बागी के फीचर्स बागी थोड़ा रात का और वीव आपको मैं दिफा देता हूं 14 डेवर का इसमें ना यह ज बागी सिस्टम कर रखा है अगर इतनी महँगी जब दो साल पहले कि लेकिन जब यार कितना वेकार सिस्टम तो नहीं होना चाहिए था इसमें कुछ भी नहीं और इसमें आपको प्रजेक्टर्स मिल जाते हैं तो अच्छा रहता एक और खास चीज आपको मिलते हैं इनमें जैसे हम इसको लोग क्या लोग करते हैं तो यह पडल नहीं जलनी लग जाते हैं यह देखो जैसी मैं डोर खोलूंगा तो अगर रात में अगर आपको जैसे कोई नाली बगरा है और गड़्डव गरा है तो यह चीज आपको बता देती है कि यहां पे कुछ है इसके अलाव इसका इंजिन इसका इंजिन अपना जो टोटा की फोर्ड चुना रहे ना उससे वह ज्यादा पारफुल है तो वह कैसा कुछ दिखता है उसको एक मिन में आपको दिखाना जरूर चाहूंगा तो यहां से हम इसको बोनेट अलोग करेंगे तो फोर्ड चुनर में आता है 3.0 लीटर का इंजिन मतलब वह तो अब तो वह भी कम कर दिया है इस टाइम पे इसमें 3.2 लीटर का आया करता था फोर्ड इंजिन जो 3.2 लीटर का था 197 बेस्पी निकाल के 470 नम का टोर्क मिलता था और 4x4 यह है आटमेटिक ट्रांस्मिशन के साथ अभी इसको एक बार स्टा इंजिन इतना बुरी दरीख से नहीं आलता जितना यह बड़ा है अभी बात करते ना तो अगर 2020 की बात की जाए तो 26 आने के बाद इसमें केवल 2.0 लीटर का इंजिन रह गया है और जो आपना फोर्टूनर से बहुत ज्यादा पारफुल है अभी एक मेंट का अंदर आके स करते हैं अब करना तो काफी रिफाइंड इंजन इतना बड़ा इंजन जैसे यह तो इतनी नोई इसमें नहीं मिलती है थोड़ा रेव करना थोड़ा एक्सलेट करना तो बहुत सही कार है अगर आप इतना पैसा डालते हैं तो आपको एकदम लग्जरियस लगता है लुक्स इतनी अच्छी मिलती है लोई विल सब्सक्राइब जाते हैं और जैसे अब लाइट जलाएंगे तो यह देखो अभी जैसे यह अपना पूरा वाइट है अभी जलान जैसे हम इसमें लाइट जलाएंगे ना तो यह ब्लैक हो जाता है मतलब जैसे अभी ब्ल्यू आपको दिख रहा है न 10 ब्लैक हो जाता है देखो इस तरीके से इसमें यह सारे फीचर भी मिल जाते है यह बहुत सथा है अब न रात के टाम जब ड्राइव करते हैं तो वो वा थैंक यू सुमाट